What is the best way to spend your super medals in the new rocket balloon spotlight event? इस बार के स्पेशल इवेंट में हमें कोई भी हीरो Equipment या फिर हीरो स्किन देखने को नहीं मिल रही है जिसको आप स्ट्रेट अवे परचेस कर लो विदाउट कंसीडरिंग एनीथिंग। तो इस बार के जो रिवॉर्ड्स हैं वहाँ पे बेस्ट वैल्यू क्या होगी इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन रहेगी, लेकिन मैं आपके लिए सारी चीज़ें क्लियर रखने वाला हूँ। तो चलिए भाई स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको कितने मेडल्स मिलेंगे as a free to play player. तो इवेंट ट्रैक से आपको 3150 मेडल्स मिलेंगे as a free to play player, and अगर आप इवेंट पास लेते हो तो आपको यहाँ पे इवेंट ट्रैक से टोटल 8150 मेडल्स मिलेंगे। इसके साथ ही आपको एक बोनस ट्रैक भी मिलेगा। इस बार का बोनस ट्रैक थोड़ा सा कम है जिसकी वजह से हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ 3800 मिलने वाले in total as a free to play player. तो इन मेडल्स के साथ आप लोग खरीद सकते हो ये सारे रिवॉर्ड। सबसे पहले आप देखो इस बार ओवर्स के हमें दो टाइप के पैक्स मिल रहे हैं, एक अपने मेगा पैक्स और इसके नीचे अगर आप देखोगे हमारे पुराने वाले छोटे पैक्स। इनमें से ज्यादा वैल्यू कहां पे, अगर आप देखोगे 1500 मेडल्स में आपको 321 ग्लो ओर्स मिलेंगे अगर आप नीचे वाले जो पैक्स है उससे खरीदो। लेकिन अगर आप ऊपर वाला मेगा पैक खरीदोगे आपको 80 एक्स्ट्रा ग्लोई और मिल जाएंगे। तो ऑब्वियसली मेगा पैक्स खरीदने में बहुत ज्यादा बेनिफिट है, लेकिन कौन सा वाला मेगा पैक, अब इस चीज का आंसर आपके सिचुएशन पर डिपेंड करता है। जैसे आप कोई एपिक Equipment मैक्स करने की रोड पर हो तो वहां पे आपको बहुत ज्यादा जिसकी जरूरत पड़ने वाली है गाइस वो अपने हैं Starry Ores, जो कि पर वॉर से आपको 5 मिलते हैं और डेली स्टार बोनस में तो आपको मिलते भी नहीं है। तो ये जो Starry Ores है हमेशा आपको परेशान करेंगे। मेरे पास सिर्फ 20 Starry Ores बचे हैं, तो जब तक ये Starry Ores नहीं मांग रहा मैं तो अपने जायंट गॉन्टलेट को अपग्रेड करते जाऊंगा, लेकिन जैसे इसने Starry Ores मांगा भाई हो गया काम, तो हम लेवल 27 इसे अब नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए मेरी सिचुएशन में तो मुझे Starry Ores का पैक लेना सबसे इंपॉर्टेंट है और इवेंट पास से मुझे 80 Shiny Ores मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप कोई नॉर्मल Equipment मैक्स कर रहे हो जो कि एपिक Equipment नहीं है तो वहां पे आपको shiny ores and glowy ores की जरूरत पड़ेगी। और शाइनी ओर्स तो आपको डेली यहाँ पे बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। शाइनी ओर्स की कमी पड़ने पर भी आप डेली यहाँ पे स्टार बोनस से एंड वॉर्स खेल के आराम से थाउजेंड थाउजेंड शाइनी ओर्स निकाल सकते हो पर डे। लेकिन गाइस जो ग्लोई ओर्स है वो आपको बहुत कम कम मिलता है। अगर आपने स्टार बोनस भी देखा होगा टाइटन लीग में मैक्सिमम आपको मिलता है 50 ग्लोई ओर। तो most of time hero equipment max करने में शाइनी ओर्स तो हमारे पास रहती हैं पर ग्लोई ओर्स की कमी पड़ जाती है। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा सबसे पहले आप ग्लोई ओर का पैक ले लो अगर आपको कोई भी एपिक Equipment मैक्स नहीं करना है। अब इसके बाद गाइस ये अपना एक स्पेशल डेकोरेशन है जो कि जो डेकोरेशन कलेक्ट करने वाले प्लेयर्स हैं वो तो इसे स्ट्रेट अवे ले सकते हैं because obviously ये आपके लिए वर्थ it रहेगा। देखो गाइस यहाँ पे जब आप ग्लोई ओर्स के दो पैक बाय कर लेते हो as a free to play player तो आपके 3000 मेडल्स चलेगा। सिर्फ 800 मेडल्स बचे हैं, उसमें यूट्यूबर्स जो लिंक देते हैं उसको मिला के आपके 1000 मेडल्स तक आसपास पहुंच ही जाएंगे। तो एक बुक जो लेना वर्थ it है गाइस वो अपनी बुक ऑफ हीरोज है जो कि आपको सिर्फ 1000 मेडल्स में मिल जाएगी एंड इसके साथ आपके सारे मेडल्स खत्म भी हो जाएंगे as a free to play player. तो ये फ्री टू प्ले प्लेयर के लिए बेस्ट है। और जो बाकी चीज़ें हैं ना जैसे यहाँ पे रून्स वगैरह हैं वो तो आपका सिर्फ आप फार्मिंग करके पूरा स्टोरेज फुल कर ही सकते हो, तो वो लेना वर्थ it नहीं है। बाकी रिवॉर्ड्स अगर आपके पास इवेंट पास है तो बिल्डर पोर्शन आप लोग ले सकते हो, ये भी काफी वर्थ it है। लेकिन फ्री टू प्ले प्लेयर्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट ऊपर के जो ओर्स हैं पहले उसके दो पैक्स आप ले लेना। अगर आपको यहाँ पे बेसिकली ग्लोई ओर्स की जरूरत है तो आप दोनों ही ग्लोई ओर्स के पैक ले लेना। एंड शाइनी ओर्स अगर बचते हैं मेडल्स तो फ्री टू प्ले प्ले तो नहीं ले पाएंगे, इवेंट पास वाले शाइनी ओर्स को ले सकते हो। फिर कुछ मेडल्स बचते हैं तो आप नीचे आके यहाँ पे बेसिकली अपना बुक ऑफ हीरो वाला जो है वो ले सकते हो, अगर आपके हीरोज मैक्स होने बाकी हैं। तो ये था सभी टाइप के प्लेयर्स के लिए पूरा सजेशंस, लाइक क्या आपको यहाँ पे यूज करना है अपने मेडल्स का। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई गाइस, लाइक सब्सक्राइब जरूर से कर देना। मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए keep clashing and peace out.